तो आज हम आपके अपने इंग्लिश बाबा चैनल में पढ़ने वाले हैं CBSC क्लास 9 सिविक्स के लो या पॉलिटिकल साइंस के लो उसका चैप्टर नमबर 2 अब आप कोगे सर चैप्टर नमबर 1 कहा है तो मैं आपको बता दूँ कि छो चैप्टर नमबर 1 है वो इस साल CBSC ने हटा दिया है तो शुरूआत करते हैं चैप्टर के नाम से और चैप्टर का नाम है What is democracy? Why democracy? ठीक है? democracy होती क्या है और democracy क्यों होती है देखो अब तक आपने शायद democracy के बारे में पढ़ रखा हो to the people, for the people, by the people फिर भी आपको छोटा सा मतलब आपको हिंदी में समझा देता हूँ एक ऐसा system जिसे हिंदी में बोलते है प्रजातंत्र जिसके सामने सब लोग चाहे वो काला हो, गोरा हो हाई कास्ट का हो, लो कास्ट का हो सलमान खान हो, आम आदमी हो सारे लोग कानून के लिए बराबर हैं और सब के लिए कानून बराबर हैं सब के लिए जो अधिकार हैं वो बराबर हैं, that is called democratic nation, या democratic country अब आज की डेट में these days all countries call themselves democratic, आज की डेट में हर country कहता कि हम democratic है but in fact they are not पर सच मुच में वो democratic है नहीं और they are not fully democratic और अगर है भी तो पूरी तरह से democratic नहीं है, अब डेमोक्रेसी की definition सलो, डेमोक्रेसी is a form of government in which rulers are elected by the people समझ में आगया है, screenshot ले लो इसका अब कुछ बच्चे कहेंगे, English बाबा हमें तो कुछ पल ले नहीं पढ़ रहा, क्या पढ़ा रहे हो देखो, क्या कहा, डेमोक्रेसी वो form है government की जिसमें जो ruler होगा, जो leader होगा जो नेता होगा, वो चुना जाएगा किसके दौरा, लोगों के दौरा बच्चा कहा रहा, example देके समझाओ जैसे अभी आज की डिट में मैं बात करूँ, तो दिल्ली के अंदर सरकार है आपकी, यानि कि अर्विंद केजरीवाल की है या नहीं तो मुझे ये बताओ, अर्विंद केजरीवाल की सरकार है महीं मन गई, अर्विंद, भई हर सरकार, बीजेपी वाले भी तो चा रहे थे Congress भी तो चा रहे थे और भी तो पार्टी वाले चा रहे थे हमारी सरकार बन जाए, लेकिन दिल्ली के अंदर आपकी ही सरकार क्यों मनी, क्योंकि भई वहां का जो आम आदमी था, उसने किसको ज्यादा वोट दिये, आम आदमी पार्टी को ज्यादा वोट दिये, तो यही तो डेफिनेशन है, देखो डेमोक्रेसी is a form of government in which rulers are elected by the people, जो ruler है, अब एक तरह से यहाँ पर ruler का मतलब होगे, जो political leader है, उसको चुनेगा कौन? लोग चुनेंगे, तो लोगोंने इन्हें चुन लिया, अगर मैं इन से पहले की बात करूँ, तो दिल्ली के अंदर उसकी सरकार थी, कॉंग्रेस की, सीला ज्यादा वोट मिलेंगे, ज्यादा वोट मिलेंगे, वो ही party का leader आएगा, only on the basis of this definition, we cannot call a country democratic और non-democratic, केवल इस definition के base पे हम किसी भी country को democratic या non-democratic नहीं कह सकते, there are few features of democracy, तो यह question बहुत important है, exam में अक्सर आता है, right to features of democracy, तो मैं यहाँ पर आपको कुछ features बताऊंगा, ध्यान देना और उनका screenshot लेके रख लेना, ठीक है, which a country has to fulfill, country को fulfill करने होते है, यह features क्या है, if it has to make itself real democratic, अगर किसी भी country को अपने आपको पूरी तरह से democratic कह रहा है कोई country, तो उसे यह features follow करने पड़ेंगे, क्या है वो feature, feature number one, मेरे भाई screenshot लेके रख लो, in a democracy, the final decision making power must rest with those elected by people, क्या कह रही है, line कह रही है, एक democracy के अंदर, final decision making power जो होनी चाहिए, वो केवल उस आदमी के पास होनी चाहिए, जिसे लोग चुनके लाए है, बच्चा करा थोड़ा और समझाओ, जैसे यहाँ देखो, भाई, इन लोगों ने vote किया, और vote करके यह सरकार ले आए, आपकी, त तो यानि कि democracy के अंदर, पहला feature यह है, कि final decision making power जो है, उसके पास होनी चाहिए, जिसे लोगों ने vote किया, जैसे आपने देखा होगा, class के अंदर, madam, vote करवाती है, कि बताओ, भाई, कौन बनेगा monitor, तो finally, जो power आ जाती है, उस monitor के हाथ में आ जाती है, जिसके पास, सबसे happen in many countries, लेकिन काफी सारे देशों में ऐसा होता नहीं है, for example, Pakistan, अब जो पाकिस्तान का ना मिलिया, वैसे भी इन्हें तो थूख के चाटने की आदत है, चलो पढ़ लेते हैं, इनकी कहानी क्या है, in 1919, परवेज मुसरफ remove democracy by using military power, अब जो परवेज मुसरफ थे, ये जनरल थे military में, इन्होंने अपनी military की power use करके democracy हटा दी, कहाँ पर, पाकिस्तान में, कौन से year में, 1919 में, he declared himself president in 2002 through a referendum, और इसने एक referendum के through, अपने आपको declare कर दिया कि पाकिस्तान का president भाई सब, मैं हूँ, in the referendum, many frauds and malpractice took place, fraud समझ रहे हो, जब आप cheating कर रहे हो, अगर किसी paper में, आपके 10 में से 10 number आगे test में, लेकिन वो cheating से आएं, तो इसका मतलब आपने उसमें fraud किया है, तो उस referendum में, इसने काफी सारे fraud किये, गलत technique use की, as a result of fraud in referendum, result came in favor of परवेज मुसर्रफ, और इतने ज्यादा उसमें referendum में इतने ज्यादा fraud हुए, कि जो result है, वो परवेज मुसर्रफ के favor में आ गया, he issued a legal framework order in 2002 and changed the entire constitution of Pakistan, और भाइसा लॉंडे के हाथ में, जैसी power आई, इसने अपने रंग दिखा दिये, इसने legal framework order कर दिया, 2002 में, और पाकिस्तान का पूरा constitution, पूरा जो सम्विधान है, वो बदल दिया, मैंने नीचे दिखा भी रखा डाइग्राम में, According to this framework, President had the power to dismiss national or provincial assembly, ये क्या चाहता था कि सारी power इसी के हाथ में हो और किसी के हाथ में पावर ना जाए, तो इसने ऐसा rule निकाल दिया, कि President के पास power है, वो किसी भी national या provincial assembly को dismiss कर सकता है, देख रहे हैं, यहाँ पर dismiss, निकल यहाँ से, आले, चलो, आगे बढ़ रहा हूँ, जो ये आदमी था, परवेज मुसरफ ये कहां से बिलोग करता था, military से, तो cabinet members का जो भी जो काम करते थे वो लोग, उनके काम को observe करती थी, national security council, अब इस point पर ध्यान देना, जैसे आप कोई काम करते हो, history का काम कर रहे हैं, तो history की madam उस काम को observe करेगी, all the people in national security council were full of military people, और वो जो लोग थे, जो national council में थे, वो सारे किस से भरे हुए थे, military के लोग से, and entire military was controlled by परवेज मुसरफ, और पूरी की पूरी military किस के हातों में थी, परवेज मुसरफ वे, इस वाली बात को इस diagram से समझो, यहां देख रहो, यह cabinet, यह पूरी cabinet, इन पर ध् रखती थी military, और military किस के हात में थी, परवेज मुसरफ के हात में, यानि कि पूरा का पूरा देश किस के हातों में था, परवेज मुसरफ की power में था, as a result of these laws, even elected members were puppet, यानि कि अभी हमने democracy में क्या पढ़ा था, कि democracy के अंदर power उस आदमी के हात में होनी चाहिए, जो election में जी इनने चला कौन रहा है, इनने चला रहा है, परवेज मुसरफ, तो क्या ये democracy हुई, नो, ये democracy के खिलाफ हुआ, entire power was possessed by परवेज मुसरफ, और पूरी की पूरी ताकत आ गई, परवेज मुसरफ के हात में, whatever he wanted, happened in the country, और जो भी वो चाहता था, country में वो ही होता था, ठीक है, तो हमें इस वाली बात का ध्यान रखना है, अगर कोई भी country अपने आपको democratic कहता है, या आप से कोई पूछे के democracy का feature बता दो, तो एक feature तो ये है कि जो power है, वो उस आदमी के हाथ में होनी चाहिए, जो election जीत के आया है, जो elected member है, दूसरा, जो भी नए नियम बनेंगे, जो भी नए कानून बनेंगे, उन्हें elected member बनाएगा, ये नहीं है कि उसे कोई control करेगा, कोई दूसरा, जैसे कि यहाँ पे इन्हें control करता था परवेज मुसर्रफ, ठीक है, the elected members must not be pressurized by any other party or individual, और वो जो elected member है, जैसे मैं दिल्ली के example दिया था, मैंने आपको अरविंद के सीजन सो वो ले, लेकिन उस पर किसी तरह का बाहर से pressure नहीं होना चाहिए, but Pakistan keeps on saying that we are democratic, but still they are very much influenced by the military, हलांकि पाकिस्तान अभी भी ये कहता रहता है, हम तो पूरी तरह से democratic हैं, लेकिन हमें अभी भी पता है कि आज भी वो अपनी military के influence में रहते हैं, वैसे भी यार ये कहते क कुछ हैं, और करते कुछ हैं, और हां तुम्हें तो पता ही था कल सूरे ग्रेंट पड़ा था, और आपको वो दबंग का वाला डायलोग याद है, थपड़ से डर नहीं लगता, साब प्यार से लगता है, अब तुम कहोगे इंगलिस बाबाबा, यहां पर क्यों दे रहे हो यह इसलिए दे रहा हूँ, यह देख रहे हो भाई सब, जब पूरी दुनिया में कोरोना वाइरस का कहर ढूंड घूम रहा है, तब भारत के लोग ऐसे घूम रहे हैं, मज़े साथ, देख रहे हो भीड, लेकिन भाई सब सूरे ग्रेंट में यह हाल हो गया था इनका, अब क कुछ खा जाते हैं यह, इन्हों ने कोरोना दे दिया, हर जगह, चलो एक मीम इन पर भी हो जाए, भाई सच सच बता ना, डाइनसोर अपने आप ही खतम हो गए थे, या उनको भी खा गए, साले खा गए होंगे, यह चाइना वाले कुछ भी खा सकते हैं, चलिए, तो चाइन इस इलेक्टेड मेंबर्स वोट फॉर प्रेसिडेंट और यह जो तीन हजाल लोग चुने जाते हैं, यह प्रेसिडेंट के लिए वोट करते हैं, इस वाली बात को मैंने इस तरह समझाया, यह लोग है, सारे लोग, इन्हों ने देखो, यह मैंने एरो से समझाया, तीन हजा लोगों को चुना, और वो तीन हजाल लोग वोट करेंगे, किस के लिए, प्रेसिडेंट के लिए, यहां तक तो बात ठीक है, तुम कहोगे सार, फिर प्रॉबलम क्या, वाट इस दा प्रॉबलम, सम आफ दा मेंबर्स फ्रॉम इस थ्री थाउजन मेंबर्स आर डिसाइड़ आर्मी, अब देखो, वहां पर भी मिलिटरी का इंटर फेर था, तो यह जो तीन हजार जो लोग है, इन में से कुछ मेंबर्स डिसाइड करती है, आर्मी डिसाइड करती है, ठीक है, एनी केंडिडेट हूँ वांट्स इस नेम टू बी नॉमिनेटिट फॉर इलेक्शन है, चाइनीज कमिनिस्ट पार्टी, अब बच्चा कहाएगा, इंगलिस बाबा, कुछ भी समझ में ना रहा, क्या पका रहे हो हमें, देखो, यह लाइन यह कह रही है, किसी भी कैंडिडेट को जिसे इलेक्शन के लिए खड़ा होना है, मान के चलो, मुझे खड़ा होना है, बी हमारे, इंडिया के अंदर काफी पार्टी है, बीजे पी है, कॉंगरेस है, आम आदमी पार्टी है, इन्नोलो है, हलो पाही, बहुत सारी है, समाजवादी पार्टी है, सब ठीक है, बस पाहे, लेकन यहाँ पर क्या है, केवल एक ही पार्टी है, जिसका नाम है Chinese Communist Party, तो केव Communist Party and other eight small parties जो छोटी छोटी और भी पार्टी जो केवल CCP को support करती है केवल वो ही election लड़ती है लड़ सकती है अब तुम कहोगे सर वो ही क्यों क्योंकि जिसे भी election लड़ना है उसे permission नहीं उससे लेनी है अब मान के चलो बंदा तो है भाई साब कहीं और का और उसे जो बीजेपी से permission लेनी पड़े तो बीजेपी तो टिकेट उसी को देगी ना जो उसके फेवर मिल रड़ेगा तो CCP तो उसी को टिकेट देगी ना चाइना के अंदर जो CCP का मतलब समझ रहो चाइनीज कम्यूनिस्ट पार्टी अब भाई साब एक किलास में बच्चाई एक पढ़ रहा है तो हर बार वही फस्त आएगा ना तो हर बार चाइना के अंदर वही पार्टी जीतती आ रही है इसके मतलब यह है कि जैसे हम रेस्टोरेंट में गए उनने गई भाई साब बस डाल है और रोटी यही खानी पड़ेगी तो फिर तो वही खानी पड़ेगी तो जब CCP केवल एक ही पार्टी अब यहां पर देखो मैंने आपको यह दिखा हुआ हुआ है भारत के अंदर लगया कि वह उसी पार्टी की बनेगी और हां यार बहुत देर होगी पढ़ते पढ़ते और तुम्हें एक बात बताना चाहरा था वो मैं यह तुम्हें पता है आग्सक्रांगराम मुझे क्या कहता है हर 10 मिनिट बाद यह कहता है लो देख लो यह कहता है मेरा इंस्टाग् मैक्सिको की मैक्सिको गॉट फ्रीडम इन नाइंटीन थर्टी में ठीक है जी चलो जी बहुत बढ़ी बात है फ्रीडम मिल गी तो मजे करो फ्रॉम नाइंटीन थर्टी से लेके 2000 तक वन पार्टी क्याप्टान मेकिंग इस गॉर्मेंट अभी हमने CCP के बारे में पढ़ा था चाइना में किवल एक ही पार्टी है और मैक्सिको में 1930 से लेके 2000 तक एक ही पार्टी रूल करती आई वही अपनी गॉर्मेंट बनाती रहे इसका नाम है नेम आफ दिस पार्टी इस पी आर आई और इसकी फुल फॉर्म है इंस्टिटूशनल रिवॉ पार्टी अब तुम कहोगे इंगलिश बाबा गलत पढ़ा रहे हो एक तरफ तो कह रहे हो इसका नाम पी आर आई तो यह इसकी जो फुल फॉर्म है वो तो आई से शुरू हो रही है अरे भाईया यह मैक्सिको वाले हैं यह साले उल्टे ही काम करते हैं नाम रख दिया पी इंट्रिट्यूशनल रिवालिशनरी पार्टी तभी तो भाई साम उल्टे सीदे कांड हो रहे हैं गया अब भगवान जाने उल्टे सीदे हीर इलेक्शन टेक प्लेस आफ्टर एवरी सिक्सियर्स अब देखो चाइना में और मेक्सिको में कन्फ्यूज मत होना चाइना में मैंने बताया पांच साल बाद और मेक्सिको में मैं बता रहा हूँ आपको छे साल बाद इलेक्शन सोते हैं हीर देर वर अधर अपोजिशन पार्टी जैस्वेल बट याट पी राई कैप्टोन विनिंग यहां पे चाइना के अपोजट दूसरी पार्टी भी थी लेकन हर बार जीतती आई पी आ रही अब तुम सोचो गए हाउड पी आ रही मेक इत मौस पासिबल जब दूसरी पार् तरफ ने भी referendum में माल प्रेक्टिस और फ्रोड किया था तो पी आराई भी फ्रोड करती थी और गुवर्मेंट ऑफिसर है टू अटेंड पी आराई पार्टी मीटिंग्स और जितने भी गॉवर्मेंट ऑफिसर्स होते थे क्योंकि जब सरकार उनकी ये तो भाई साब उन्हें वो बुलाती थी जो भी उनकी पार्टी वगरा होती थी आपने देखा होगा मूवीज वगरा में जो बड़े-बड़े नेता होते हैं वो कुछ पुलिस वलिस वालों से सांट गाट करके रखते हैं अपनी गॉवर्मेंट स्कूल टीचर यूज तो फोर्स पेरेंट्स और प्रिचर हुआ करते थे वो फोर्स करते थे पीटीम वगरा में पेरेंट्स को कि भाईशा पी आराई को वोट करें मीडिया यूज तो शो ओनली पॉजिटिव साइड आफ पी आराई एंड यूज तो इग्नोर देया ड्रॉबेक्स वाइल यूज तो शो ओनली ड्रॉबेक ऑफ अधर ओ्पोजिशन पार्टी ज और जो मीडिया चैनल वगरा थे न्यूज पर वगरा थे ये क्या करते थे पी आराई के अच्छे-चे काम दिखाते थे और उनका जो खराब चीजां होती थी वो उस पर पर डालते थे और जो दूसरी पार्टी फोती थी उनके के वाल अच्छे अच्छे काम दिखाते थे जिसे फर एक्जामपल आप जी निऊस लगा लो तो जी नि उसक्ञा करेगा भाइसाब जो बीज़ब्स पी पार्टी इसके बड़ी met आगा और आ अप जो पियार आई के जो सपोर्टिड लोग वोले को सपोर्ट करते थे उन्हें तो पता रहता था पॉ लंग गोबाल्य जीप laps तो वोट डाल सकते थे जो पोजीशन मोगते थे उन्हें लगता था कि यहां पर है पॉलिंग बूथ लेकिन वो उसके पॉलिंग बूथ की जो लोकेशन थी वो चेंज कर देते थे तो यह सारे रीजन थे जिसकी वज़े से पी राई बार बार जीत्ती आ रही थी पी राई यूस्टी स्पेंड अलोट अफ मनी फॉर दा केंपेंड फॉर इस केंडिडेट्स और जो पी राई है वो इतनी जोर सोर से अपना मार्केटिंग करती थी और उसमें बहुत सारा पैसा लगाती थी जैसे अगर आप दिल्ली के अंदर जाओगे तो दिल्ली के अंदर अर्विंद केजरिवाल जी इतना जादा पैसा खर्च करते हैं केवल मार्केटिंग बे जैसे देख रहो यह बड़ा सा बोर्ड लगा रखा है इनोंने सड़क के किनारे दिल्ली के चात्रों को बधाई उच्छा के लिए ओय होई होई दस लाग तक के लोन की गारंटी ओय ह होते हो महीने महीने के लिए जब लगता है तो लाख और रोपया का खर्चा होता है अगर आप डिल्ली में रहते हो या मैट्र स्टेशन पर तो आपने देखा और उसमें भी क्या नाम में आप इनके गॉवर्मेंट के वो लगे रहते हैं ठीक है तो ऐसी जो पी राई है वो इनके कैमपेंग में मार्केटिंग कैमपेंग में बहुत सारा पैसा खर्च करती थी दैट मींस इलेक्शन वर नॉट फियर इन मैक्सिको इसका मतलब यह है कि मैक्सिको के अंदर जो इलेक्शन थे वो बिलकुल भी फियर नहीं थे इट वोज आल्मोस्ट इंपॉसिबल रूलिंग पार्टी और इसका मतलब जो रूलिंग पार्टी थी जिसकी सरकार चली आरे थी पियर आई की उसे हराना लगबग इंपॉसिबल हो चुका था तो यहां से आता है हमारा फीचर नंबर टू पर फीचर नंबर टू बताने से पहले मैं आपको याद दिला दू फी से जनता चुनके लाई है और उस पर किसी भी तरह का बाहर का प्रेशर ना हो अब दूसरा डेमोक्रेसी का फीचर देख लो अट डेमोक्रेसी मस्ट बी बेस्ट ऑन फ्री और फेर एलेक्शिंस वेर दोस करेंटली इन पावर हैवा फेर चांस आफ लूजिंग येस जो डेम गर्मी के अंदर पादों की खुस्बूत बहुत दूर दूर तक चली जाती है ठीक है तो बेटे इसलिए इसलिए अचार वगरा कम खाया करो वैसी गर्मी इतनी हो रही है अथ तो महर माहूल ऐसा गंदा कर देते हो चलो एनिवेज अट डेमोक्रेसी मस्ट बी बेस्ड ऑन अब फ्री एंड फे एलेक्शन्स मदलब डेमोक्रेसी अगर है तो डेमोक्रेसी के अंदर जब भी इलक्शन सो तो बिल्कुल फेयर हों भाई जो जीत रहे वो जीते और जो हार रहा वो हारे माल प्रैक्टिस यह फ्रॉड नहीं होना चीज असे मेक्सिको में हो रहा था ठी है where those currently in power have a fair chance of losing just say अगर आपने देखा मैंने भी आपको एक्जामपल दिया था दिल्ली वाला तो दिल्ली में एक टाइम पर सरकार थी किस की बताओ Congress की थी फिर Congress के बाद आगई आप सरकार की इसका मतलब fair elections हुए लोगो ने इस बार आपको दे दिया वो बन गया ठीक है ना डेमोक्रेसी का तीसरा फीचर मेरे भाई इनका screenshot लेते जाना जहां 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 मैं यह बोल रहा हूं इन डेमोक्रेसी ऊीच एडल सीटीजन मस्ट है वणवोट एंड वोट मस्ट हैं वन Wail U हर डेमोक्रेसी के अंदर हर सीटीजन का एडल सिटीजन का मतलब अठारे पल़स वैसन तो आज करे लडगे-लड़किया 12-13-14-14 होते ही एडल्ट हो जाते हैं और भगवान जाने क्या क्या काम करते हैं मेरा काम से मतलब है मोबाइल चलाने लगते हैं वो नहीं जो तुम सोच रहे हो गंदी सोच वाले तेरा मू काला ठीक है इनर डैमोकरेसी इच एडल्ट सिटीजन मस्ट है वन वोट इच वोट मस्ट है वन वेल्यू मतलब वह कह रहा है के भाई साब डैमोक्रेसी के अंदर हर इनसान चाहे वो आदमी हो या उरत हो जो अडल्ट है जो अठारे से पलस है उसके उसका वोट एक है यह नहीं है कि अगर सलमान खान होगा तो उगर वोट करेगा तो उसके वोट दसमाने जाएंगे नहीं एक माना जाएगा सब की बराबर वैली होगी और इससे बोलते हैं यूनिवर्शल एडल्ट फ्रेंचाईजी चलो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाईजी के बारे में थोड़ा क्या बात करते हो पकाते बहुत हो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज मीन्स दाट राइट वोट शुड बी गिवन टू ऑल एडल्ट सिटीजन एक्जाम में आ जाए वाट इस यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी तो आप लिख दोगे कि भाईया जो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी है इसका मतलब है को जितने भी एडल्ट सिटीजन जितने भी बड़े लोग हैं उनको सबको राइट मिलना चाहिए किसका वोट का विडाउड द ढिस्क्रिमेनइशन ओव कास्ट चाहे वह छोटी कास्ट काो बड़ी कास्ट का हो कोई भी क्लास सर कोई गोरा हो या काला हो, religion, hindoo हो, muslim हो, sikh हो, लड़की हो, आदमी हो, या फिर number 6, कोई भी हो, it is based on equality, which is basic principle of democracy, ठीक है, और यही democracy का basic principle है, but still at many places it is not being followed, लेकिन अभी भी कई जगह पर यह follow नहीं हो रहा, For example, अगर मैं बात करूँ साओधी अरेबिया की जी हाँ, साओधी अरेबिया ने भले से बहुत ज़्यादा तरक्य कर ली हो बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना ली हो लेकिन आज भी साओधी अरेबिया के अंदर औरतों की हालत बड़ी ही खसता है औरतों को आज भी अलाउड नहीं है वहाँ पर वोट देने का और अगर मैं बात करूँ एस्टोनिया की इस पीपल दा पीपल हो बिलॉंग तो रशियन माइनर्टी आर नाट अलाउड तो वोट एस्टोनिया के अंदर जो लोग रशियन माइनर्टी से बिलॉंग करते हैं उन्हें वोट देने का अधिकार नहीं है और अगर फीजी के अंदर तो भाई साब उल्टाई सिस्टम है यहां पर मैंने वोल्ट लिग दिया भाई साब यह इलेक्टर सिटी में मत पहुंच जाना यह गलती से लिग गया है वोट है ठीक है टेर वोट वैल्टी वैल्लीव थाफ तो वह क्या करा फीजी के अंदर पूरॉरा नारियल और यह पूरा वोट माना जाय望 या फिर मोटा मोटा ये समझ लो कि अगर फीजीका एक आदमी वोट डालेगा तो एक एक वोट होगा और बाहर का अगर दो आदमी मिलके वोट डालेगे तब उसका जो वोट होगा वो एक बनेगा मैं राम unterstüt की भी कोशिश करता हूं इंग्लिश बाबा चैनल पर मेरे दोस्ट पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरा नमबर नोट कर लो 80590-421-4580-590-411-45 मिलता हूं आप से अगली वीडियो में तब तक भाई सब अपना ध्यान दगना सी यू हुआ है है हुआ है ही पहाँ है था रख शुक कर लेया है क्या है हुआ है